बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। Hazrat Ali ने फरमाया, नसीब हारा जाता है लेकिन दुआ हमेशा जीत जाती है। बस यकीन के साथ अल्लाह से मांगते रहो, वो रब तुम्हें मायूस नहीं होने देगा। अगरबत्ती घर में जलाओ, घर से नहुसत हमेशा के लिए चली जाएगी। सूंठ की चटनी बनाकर खाने से खांसी रुक जाती है। जो जल्दी सोते हैं और जल्दी उठते हैं उन पर बुढ़ापा जल्दी नहीं आता, वो लंबे अरसे तक जवान दिखाई देते हैं। दूध बग़ैर शक्कर के सब्ज़ इलायची डालकर उबाल लें, फ्रीज़र में ठंडा करें, इतना ठंडा करें कि बर्फ़ बनने वाला हो। रोज़ाना एक गिलास पिएं, मैदे की तेज़ाबियत, अल्सर, मैदे की जलन दूर हो जाएगी। ठंडे पानी के बाद चाय बिल्कुल ना पिएं। अदरक खाने वाला बंदा कभी बीमारी का जल्दी मुंह नहीं देखता। खजूर को रोज़ाना नाश्ते में खाने से अंदरूनी जरासीम का खात्मा हो जाता है। दही खाने से डिप्रेशन और ज़हनी दबाव से छुटकारा मिलता है। बर्फ़ी खाने से बंदा जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत होते हैं। दूध में सेब का रस शामिल करके पीने से चेहरे पर निखार आ जाता है। दालचीनी की चाय बनाकर पीने से पेट की रसौली ख़त्म हो जाती है। ठंडे कमरे में सोने से वज़न कम होने में मदद मिलती है। अगर बदन की सूजन का कोई भी मसला हो तो लौकी का सालन बनाकर खाया करो, इससे बदन की सूजन में आराम मिलता है। दही में चीनी डालकर खाने से पेट के दर्द में आराम मिलता है। कच्ची गाजर चबाकर खाने से चेहरे की तमाम झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। नज़र को तेज़ करना चाहते हैं, बंद गोभी के पत्ते काट कर आंखों पर रख लें। नज़र तेज़ होने के साथ साथ आंखों को ठंडक मिलती है, जलन भी ख़त्म हो जाती है। नहार मुँह फालसे का जूस पीने से मैदे की तेज़ाबियत दूर होती है। मीठी और गर्म चीज़ें खाने के बाद पानी पीना दांतों को ख़राब कर देता है। नींबू का रस चूस लिया करो, चेहरे की झुर्रियाँ गायब हो जाएंगी। तीन चीज़ें पर्दा चाहती हैं, खाना, औरत और दौलत। इन चीज़ों को छोटा ना समझो। कर्ज़, मर्ज़ और फ़र्ज़। तीन चीज़ें हर एक से जुदा होती हैं, सूरत, सीरत और किस्मत। कान के अंदर खारिश का होना यादाश्त कम होने की अलामत है। जिस घर में काली बेर मौजूद हो वो घर बदनज़री से बचा रहता है। जिस घर में खजूर का दरख्त मौजूद हो वहाँ सौ साल तक गुर्बत नहीं आती। लौंग का पानी छिड़कने से लाल बेग नहीं आते। नाशपाती का बीज चबाने से दांतों में दर्द नहीं होता। केले के छिलके को सर पर मसलने से सर के बाल गिरना बंद हो जाते हैं। जो लोग कम सोते हैं चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं और जो ज़्यादा सोते हैं इनमें भूख का एहसास ज़्यादा होता है। जिन लोगों को कभी दिन में नींद नहीं आती वो लोग बहुत ज़हीन और बेचैन मिजाज के होते हैं। मुर्गी के पंजे खाने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। चावल के इस्तेमाल से गुर्दे में पथरी हो जाती है। ज़्यादा मीठा इस्तेमाल करने से ज़हन कमज़ोर होता है। खुशबू सूंघने से दिमाग में खुश्की पैदा होती है। बावर्ची खाने के दरवाज़े, सुराहों, खिड़कियों में नींबू का रस निचोड़ देने से चींटियाँ भाग जाती हैं, दोबारा नहीं आएंगी।
लेज़ के ज़्यादा इस्तेमाल से पेट बढ़ता है। खाना खाने के दौरान पाँव के बल बैठने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। कलौंजी को साफ़ करके धोकर खुश्क करके शीशे की बोतल में डाल लें, फिर इस पर नींबू निचोड़ लें। इसके बाद खुश्क करके हल्का सा ग्राइंड करें। हर खाने के बाद एक चुटकी ले लें। इंशाअल्लाह आधे घंटे में सब कुछ खाया पिया हज़म हो जाएगा। अस्तगफार की तौफीक तुम्हारे कामयाब होने की पहली निशानी है। चने की दाल के पानी से छः दिन तक मुंह धोएं, चेहरे की सांवली रंगत दूध जैसी सफ़ेद हो जाएगी। रोज़ाना टमाटर का रस निकाल कर किसी भी हेयर ऑयल में मिलाकर इस्तेमाल करें, इससे बाल कुछ ही दिनों में काले हो जाते हैं। सर के बालों में तेल लगाने से चमक आती है, खुश्की ख़त्म हो जाती है। अगर आंतों में ज़ख्म हो तो बेर का इस्तेमाल फ़ायदा मंद है। बेर आंतों की सेहत के लिए नहायत मुफीद है, इससे खून साफ़ होता है। सफ़र करने से दिल के दौरे और डिप्रेशन का ख़तरा कम हो जाता है। ठंडा पानी चेहरे पर झुर्रियाँ लाता है। गन्ने के रस में अदरक मिलाकर पीने से गर्मी का एहसास नहीं होता। मुंह से बदबू आने लगे जामन इस्तेमाल करो, बदबू ख़त्म हो जाएगी। सेब के छिलके चबाने से बार बार पेशाब आने का मसला ख़त्म हो जाता है। अगर मैदे में गैस का मसला हो तो ग्रीन टी बनाकर पी लिया करें। केले के छिलके माथे पर मसलने से सर दर्द में आराम मिलता है। नहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से पेट की तमाम बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। मछली का सालन बनाकर खाने से दिल की बीमारी दूर होती है। पानी कम पीने वाले बंदे के गुर्दे जल्दी ख़राब होते हैं। कच्चा अमरूद खाओ, सुस्ती दूर हो जाएगी। सूखे धनिए की चटनी बनाकर खाने से खांसी रुक जाती है। सफ़ेद रंग के कपड़े पहनने से शख्सियत में निखार आता है। चॉकलेट खाने से रंग सांवला हो जाता है। लाल मिर्चों को जलाकर इसकी धुनी लेने से बंद नाक खुल जाता है। प्याज की खुशबू सूंघने से दिल को ताकत मिलती है। बच्चा रात को सोता नहीं तो शहद चटाएं। मैदे की कमज़ोरी का मसला हो सागुदाना बनाकर खाया करें। अगर भूख ना लगती हो आम का अचार खाने से भूख जल्दी लगेगी। सब्ज़ी को तरोताज़ा रखना चाहते हैं, पानी में सिरका मिलाकर सब्ज़ी पर छिड़क दें, सब्ज़ी ताज़ा रहेगी। शाम को चावल खाने से चर्बी बहुत तेज़ी से बढ़ती है। ज़्यादा दही के इस्तेमाल से इंसान का मैदा ख़राब नहीं होता। सुबह के वक्त दही खाने से मैदा ठीक होता है। अगर काम की वजह से थकन बहुत ज़्यादा हो, जिस्म टूट रहा हो, सरसों के तेल से सात मिनट तक दोनों पाँव को खूब मसाज करो, इंशाअल्लाह आराम आ जाएगा। ज़हनी और जिस्मानी सुकून मुयस्सर होगा, नज़र भी तेज़ होगी। कब्ज़ को ख़त्म करना है, चाय के अंदर सौंफ डालकर पी लिया करो, कब्ज़ ख़त्म हो जाएगी। इस मौसम में अक्सर लोगों को शहद की मक्खी काट लेती है, शदीद दर्द होता है। अगर ऐसी सूरत हाल में फ़ौरन डंग वाली जगह पर टमाटर का रस लगाया जाए तो फ़ौरन दर्द ख़त्म हो जाता है। कच्चे नारियल का तेल बालों में लगाने से बाल मजबूत होते हैं। अगर बाल काले करना चाहते हैं, सरसों के तेल में बकरी का दूध मिलाकर बालों पे लगाएं, बाल काले हो जाएंगे और गिरना भी बंद हो जाएंगे। मछली का सालन बनाकर खाने से दिल की बीमारी दूर होती है।
लहसुन पर नमक लगाकर खाने से पेट दर्द में आराम मिलता है। पानी उबाल कर पीने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। ज़्यादा टेंशन लेने से बुढ़ापा जल्दी आता है। जिन लोगों के जिस्म पर मोटापा हावी हो जाए वो लोग कच्चा फालसा रोज़ाना खाएं। इससे चंद दिनों में जिस्म की चर्बी पिघलने लगेगी, वज़न भी कम हो जाएगा। चंबेली का तेल सर में लगाने से सर की जुएँ मर जाती हैं। इंसानी जिस्म में मौजूद नमक का तेज़ाब इस कदर तेज़ होता है वो स्टील को भी गला सकता है। नहार मुँह इसबगोल का छिलका पीने से जिस्म की फालतू चर्बी पिघल जाती है। बेर खा लिया करो, ये दिल और हड्डियों के लिए नहायत मददगार साबित होते हैं। पीले रंग की लाइट लगाने से नज़र कमज़ोर होती है। क्रिकेट खेलने से कद बढ़ता है। आईना देखने से उम्र बढ़ती है। सब्ज़ रंग देखने से नज़र तेज़ होती है। सफ़ेद रंग के कपड़े पहनने से शख्सियत में निखार आता है। मट्टी के प्याले में ऊँटनी का दूध डालकर पी लो, बदन में ताकत आ जाएगी। पकौड़े ज़्यादा आयली ना हो, तलते वक्त तेल ज़्यादा गर्म होना चाहिए। खरबूजे के छिलके सुखाएं, इसे पीस कर रख लें। जब गोश्त जल्दी गलाना हो तो इसमें दो चुटकी डाल दें, गोश्त जल्दी गल जाएगा। शाम को मीठी चीज़ें ना खाओ बल्कि कड़वी चीज़ें खाओ, इससे सेहत ठीक रहती है। नहार मुँह दही खाने से यादाश्त बढ़ती है। सोते वक्त मुंह से पानी गिरता हो तो जामुन का इस्तेमाल किया करें। लाल ज़ीरा दूध के साथ खाओ, इससे ज़ख्म जल्दी बढ़ते हैं। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान वो मांगता है जो इसे अच्छा नज़र आ रहा होता है, लेकिन अल्लाह इसे वो अता करता है जो इसके लिए अच्छा होता है। क्या आपको मालूम है ठंडे कमरे में सोने से वज़न कम होने में मदद मिलती है। खट्टी चीज़ें ज़्यादा खाने से बुढ़ापा जल्दी आता है। आटे में खीरे का पानी मिलाने से रोटी नरम पकती है। रात को लहसुन खाकर सो जाओ, सुबह आंख जल्दी खुलेगी। नाखून पर हल्दी लगाया करो, नाखून बढ़ेंगे नहीं। सर पर मूली का रस लगाने से बाल सफ़ेद नहीं होंगे। चंबेली का तेल लगाओ, कभी सर में खुश्की नहीं होगी। अंगूर खा लिया करो, काली खांसी फ़ौरन रुक जाएगी। कलौंजी खाने से बिच्छू के जहर का असर नहीं होता। बत्तख का सूप पीने से गले में खराश नहीं होगी। काम ख़त्म होने पर गाजर खाओ, जान में जान आ जाएगी। मटर खाने से वज़न कम होता है। रोज़ाना कच्ची अदरक खाने से बढ़ती हुई उम्र छुप जाती है और चेहरा जवान दिखाई देता है। अंडे की सफ़ेदी नहार मुँह खाने से मोटापा कम होता है। तोरी और शलजम मिलाकर खाने से नमूनिया नहीं होता। दिल की नाली साफ़ करनी है, चुकंदर को दही के साथ खाओ। अगर रात को सोते वक्त एक चम्मच ज़ैतून का तेल पी लिया जाए, शुगर हमेशा कंट्रोल में रहेगी इंशाअल्लाह। रात को सोने से पहले आईब्रोज़ पर ज़ैतून का तेल का मसाज करने से नज़र कमज़ोर नहीं होगी। नाजरीन, अल्लाह ताला के निन्यानवे नामों में से एक नाम कमेंट में ज़रूर टाइप करें। अल्लाह ताला आपकी हर हाजत पूरी करे, आमीन सुम आमीन। दांत हिलते हैं या ख़राब हैं, नीम की मसवाक करो, सुन्नत भी अदा हो जाएगी और दांतों का मसला भी हल हो जाएगा। जिन बच्चों का कद छोटा रह जाए इनको दूध में खजूर डालकर जूस बनाकर दिया करें, इससे कद बढ़ने लगता है। बिनाई को बेहतरीन रखने वाली चंद ग़िज़ाएँ: मेवाजात, मछली, गाजर, अंडे की जर्दी। अक्सर औरतों की खूबसूरती के अंदर मोटापा रुकावट बन जाता है। औरतों को चाहिए गाजर और शिमला मिर्च ज़्यादा इस्तेमाल करें, वज़न में नुमायाँ कमी आ जाएगी।
रात की रोशनी के लिए घर में सफ़ेद बल्ब लगाएं, दूसरे बल्ब नज़र को कमज़ोर करते हैं। रात की रानी का फूल सूंघने से जिस्म की थकावट ख़त्म हो जाती है। पेशाब के इन्फेक्शन में फालसे का जूस पी लिया करें। नहार मुँह खीरा खाएं, मोटापा ख़त्म हो जाएगा। जो ज़्यादा टेंशन का शिकार रहते हैं इनको चाहिए अपने गुनाहों की तौबा करें, क्योंकि इंसान पर सबसे ज़्यादा मुसीबतें इंसान के अपने गुनाहों की वजह से आती हैं। मूली का रस धुंधलापन, जाला, मोतिया वगैरह को शिफा देकर नज़र को तेज़ करता है। रोज़ाना एक केला खाने से ज़हनी दबाव और इंसान का गुस्सा ख़त्म हो जाता है। सुबह उठकर घास पर चलने से डिप्रेशन से निजात मिलती है। अगर आप चूहों से तंग आ चुके हैं तो चूहों की बिल के पास अंडे का खाली होल रख दें, चूहे खुद ब खुद भाग जाएंगे। अंगूर नमक के साथ खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। ख्वाब में काले रंग का लिबास नज़र आना रिज़्क़ की तंगी का बायस है। जो खुदा से मोहब्बत करते हैं वो उसे पा लेते हैं, जो मोहब्बत नहीं करते वो मरहूम रहते हैं। इसलिए शैतान इंसान को बहका कर बुरे काम करवाता है, इससे मोहतात रहें। बदन की कमज़ोरी को दूर करना है, बेतहाशा ताकत चाहते हैं, दालों का इस्तेमाल करें। डेंगू के मरीज़ हर दो घंटे बाद बकरी का दूध पी लिया करें, इंशाअल्लाह शिफा मिलेगी। भिंडी ज़्यादा खाने से दांत जल्दी गिर जाते हैं। सुबह के वक्त नाश्ता ना करने से बदन की कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है। जो शख्स चीज़ें रख कर भूल जाता है, हर नमाज के बाद या रहमानो या रहीमो इक्कीस मरतबा पढ़े। इंसानी जिस्म में ताकत भरने का जादू मेवा अखरोट है। अखरोट का हलवा खाने से हर किस्म की बदन की कमज़ोरी दूर हो जाती है। दही में दालचीनी मिलाकर खा लें, इंशाअल्लाह मोटापा और वज़न कम होना शुरू हो जाएगा। हल्दी दूध के साथ खा लेने से बदन के ज़ख्म जल्दी बढ़ जाते हैं। मुश्किल में सब्र से काम लो, क्योंकि इसका सिला बहुत बड़ा है। कद्दू के छिलके चेहरे पर मसल लेने से चेहरे की छाइयाँ दूर हो जाती हैं। नहाने के बाद बालों पर तौलिया लपेटने से बालों में कुदरती चमक आती है। बेरौनक चेहरे वाले लोग अपने गुनाहों से तौबा करें, इनके चेहरे पर नूर ही नूर आ जाएगा। गहरे रंग के सूट पहनने से औरतों को पसीना ज़्यादा आता है। सोते वक्त बार बार करवट ले लिया करें, आप सेहतमंद रहेंगे। सोते वक्त अगर नाक में जैतून का तेल डाला जाए वज़न बहुत तेज़ी से कम हो जाएगा, बल्कि आपके चेहरे पर दिन ब दिन झुर्रियों से भी पाक हो जाएगा। अंडा उबालने के बाद ठंडा करके ना खाएं, वरना तिल्ली और दमा की बीमारी और आंखों की बीमारी में मुब्तला हो जाएंगे। अमरूद खाने के एक घंटे बाद तक पानी ना पिएं। शुगर वाले मरीज़ शकरकंदी और चुकंदर का इस्तेमाल ना करें। कच्ची रोटी खाओगे बीमार हो जाओगे। ज़्यादा देर तक जागने से अक्ल कम होती है। गर्म पानी पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। सर पर नमक वाला पानी डालने से जुएं ख़त्म हो जाती हैं। खजूर खाने से असाबी कमज़ोरी नहीं होती। बर्फ़ खाने से बंदा जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नीम का रस ज़ख्म पर डालने से ज़ख्म जल्दी ठीक हो जाते हैं। बवासीर की बीमारी से बचने के लिए मूली और भुने हुए चने खाने चाहिए, इससे काफ़ी आराम मिलता है। कमज़ोर हाजमे वाले अफराद के लिए केला बहुत नुकसानदेह है। केला बलगम पैदा करता है। जिन औरतों की स्किन ऑयली हो, इन्हें किसी भी ऑयल का मसाज नहीं करना चाहिए, बल्कि रोज़ वाटर को रोज़ अपने चेहरे पर लगाएं। इससे इनकी स्किन को अच्छा मॉइस्चराइज मिलेगा। छोटे बच्चों को चाय का आदी ना बनाएं, वरना जवानी में शुगर का मसला हो सकता है। ब्लड प्रेशर के मर्ज़ में मुब्तला लोग ज़्यादा सफ़र करने से गुरेज़ करें, ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। भुने चने नज़र की कमज़ोरी को दूर करते हैं। इसमें सौंफ को शामिल किया जाए तो बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेगा। नज़र उकाब जैसी तेज़ हो जाएगी, वो भी चंद दिन के इस्तेमाल से। कुछ देर भूखा रहने के बाद खाना खाने से ताकत मिलती है, दिमाग तेज़ होता है। अपने हाथों का कुछ देर मसाज करने से आप के बदन में सुकून महसूस होगा, खून की रवानी बेहतरीन होगी, डिप्रेशन दूर हो जाएगा। जापानी फल खाया करो, वज़न कम हो जाएगा। वज़न और मोटापा कम करने के लिए शहद में नींबू का रस मिलाकर पी लें, एक हफ्ते में मोटापा कम हो जाएगा। नाश्ते के एक घंटे बाद गाजर खाने से चेहरे पर खुश्की नहीं आती, जिल्द साफ़ होती है। ज़ुकाम की वजह से नाक ना खुले तो अजवाइन को नाक के साथ लगाकर सूंघने से नाक खुल जाएगी। अंधेरे में सुरमा लगाने से नज़र तेज़ होती है। जो लोग खून की कमी का शिकार हैं वो गन्ने का जूस पी लिया करें। ज़ुकाम ख़त्म ना हो रहा हो, काले चनों का शोरबा पिएं, इससे काफ़ी मदद मिलेगी। पेट के बल सोने से सांस लेने में दुश्वारी पेश आती है। रीढ़ की हड्डी में दर्द के अमकानात बढ़ जाते हैं, मोहरों पर दबाव पड़ता है, इसलिए उल्टा सोने से परहेज़ करें। जिस्म की बदबू नहीं जाती तो अर्के गुलाब में पानी डालकर नहा लो। बगलों से बदबू आए, नींबू का छिलका मसल लो। चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाना है, शहद और दूध चेहरे पर लगा लो। बकरी पालने से दिल नरम हो जाता है। बेर को पालने से हिम्मत पैदा होती है। हड्डियों को ताकत देनी है, देसी मुर्ग का सूप पी लिया करें। मोटापा आने लगे, पेट लटक जाए, खीरे का तेल नाफ में डाल लिया करो, पेट चंद दिनों में अंदर चला जाएगा। नहार मुँह शहद का एक चम्मच खा लेने से उम्र में इजाफा होता है, जिस्म को ताकत मिलती है। दांत में दर्द होने लगे, रोटी पर लौंग का तेल लगाकर दांत पर रख लो, आराम आ जाएगा। खालिस बादाम का तेल दो कतरे नाक में डालने से नींद अच्छी आती है। चेहरे पर नींबू का रस लगाने से चेहरे की जिल्द गोरी हो जाती है। नहार मुँह शहद चाटने से उम्र में इजाफा होता है। बांझ औरत गुड़ के साथ रोटी खा ले, औलाद जल्द हो जाएगी। रंग गोरा करना चाहते हैं, रात को मुंह पर दही लगाएं। अंगूठे पर तेल लगाने से दिमाग तेज़ होता है। दूध में केला डालकर खा लो, कभी कमज़ोरी नहीं होगी। नाक पर तेल लगाओ, डिप्रेशन ख़त्म होगा। खाने के बाद मीठी चीज़ें खा लिया करो, कभी जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। अखरोट खाने से फूल बेरी के दाग ख़त्म होते हैं। चलगोज़ा खाने से जिल्द ख़राब नहीं होती। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से दांत जल्दी ख़राब होते हैं। पुदीने की डंडियाँ चबा लिया करो, इससे आपका रंग खूबसूरत हो जाएगा। हैज़ के दर्द के लिए नहार मुँह खजूर खाएं।
जिसको दांत का दर्द हो वो अदरक का टुकड़ा रख ले, अफाका होगा। कीड़ों को दूर भगाना है, ऐसी जगह पर कपूर जला दें, कीड़े दोबारा नहीं आएंगे। पखाना जब भी आए फ़ौरन कर लिया करो, फालिज का ख़तरा कम होगा। रोटी चबा चबा कर नहीं खाओगे, बवासीर जैसी बीमारी हो जाएगी। ज़्यादा सोने से यादाश्त कमज़ोर होती है। खीरा हाजमे की खराबी के लिए मुफीद है। दौलतमंद होना चाहते हो, गरीबों मस्कीनों को खाना खिलाना शुरू कर दो। दूसरा, जो तुम्हारे पास माल है इसमें दस फीसद सदका करो, दौलत बारिश की तरह बरसेगी। मीठा ज़्यादा खाने से बुढ़ापा जल्दी आता है। फारिग रहने से इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। दूध गर्म करके पीने से हड्डियाँ मजबूत होती हैं। दूध में ज़ीरा डालकर पियो, आपका पेट कभी बाहर नहीं आएगा। नीम गर्म पानी ज़्यादा इस्तेमाल करने से दिल की बीमारी का ख़तरा कम होता है। छोटी मक्खी का शहद सिर्फ एक कतरा आंख में डालो, नज़र तेज़ हो जाएगी। इंसान के लिए सबसे मुफीद खाना सब्ज़ी है। जब इंसान टेंशन फ्री होकर सोता है तो इसका वज़न कम होने लगता है। खरबूजा खाने से वज़न में इजाफ़ा और जिस्म की बेहतर नशोनुमा होती है। अगर किसी को शदीद खांसी हो, गले में दर्द रहता हो, एक चम्मच शहद और एक चम्मच अदरक का रस मिक्स करके रात को सोते वक्त पी लें। पीने के बाद मरीज़ कुर्ली ना करे, वैसे ही सो जाए। तीन रातें मुसलसल ये अमल करें, इंशाअल्लाह खांसी गले की खराबी दूर हो जाएगी। हरी शिमला मिर्च खाने से झुर्रियों का खात्मा होता है। सुबह के वक्त काला ज़ीरा चबा लेना वज़न में कमी का बायस बनता है। अगर ज़्यादा खा लेने की वजह से पेट ख़राब हो तो लौंग चबा लो। फटकरी के ऊपर अंडे की सफ़ेदी लगाकर चेहरे पर रगड़ो, झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। आम के दरख्त की मिसवाक करने से मुंह से बदबू गायब हो जाती है। रोज़ाना सौंफ वाला दूध पीने से आपका रंग गोरा हो जाएगा। दिन में पाँच मरतबा सीढ़ियों पर ज़रूर चढ़ें और उतरें। रात के खाने के बाद आधा घंटा वॉक ज़रूर करें। कोशिश करें कि रोटी का इस्तेमाल दिन को करें। रात को सोने से कबल चंद दाने खुश्क आलू बुखारा खाएं, पेट के तमाम मसाइल दूर हो जाएंगे। मैदे की तेज़ाबियत और कब्ज़ ख़त्म होगी। हरी सब्जियों के इस्तेमाल से डिप्रेशन के मर्ज़ में पचास फ़ीसद तक कमी लाई जा सकती है। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।